अगर आप सिल्वर माइक्रो में शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करते हो और नहीं जानते कहां पर बाइंग करे, कहां पर सेलिंग करे और क्या स्टॉप लॉस होना चाहिए और क्या टारगेट रहेगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं anil आप सबका आपके अपने YouTube channel technical trading में बहुत स्वागत करता हूं। आज तारीख है 15-Mar-2023, time हो रहा है दोपहर के एक बज के उन्नीस मिनट और आज दिन है Wednesday. फ्रेंड्स, हमने लास्ट वीडियो में बात की थी सिल्वर माइक्रो की, जिसका टारगेट अचीव हो गया है और आपने इस लेवल्स पे ट्रेडिंग की होगी तो आपने अच्छी खासी अर्निंग जनरेट की होगी। फ्रेंड्स, आप अगर इस वीडियो को देखना चाहते हो तो आप हमारी वीडियो लिस्ट में जाके देख सकते हो। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लेना, ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको जो लेवल्स प्रोवाइड करते हैं इसकी मार्केट अक्सर रिस्पेक्ट करता है, तो हो सके तो इन लेवल्स को नोट डाउन करके रखें ताकि इन लेवल्स से आपकी ट्रेडिंग में हेल्प हो सके। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान बहुत डेंजरस हो सकता है। आज बात करेंगे सिल्वर माइक्रो की, जिसका कॉन्ट्रैक्ट है अप्रैल का। सिल्वर माइक्रो जिसका करंट प्राइस अभी चल रहा है लगभग 66,636 रुपीस के आसपास और इसका लेटेस्ट हाई पोस्ट हुआ है बहत्तर हजार चार सौ पचास रुपये और इसका लेटेस्ट लो पोस्ट हुआ है इकसठ हजार छह सौ चालीस रुपये। फंडामेंटल व्यू की बात की जाए तो बैंक फेल्यूर इन अमेरिका, बढ़ती हुई ब्याज दरें और चाइना की ओर से डिमांड, जियोपॉलिटिकल टेंशन और डॉलर इंडेक्स में उतार चढ़ाव, इन सारी बातों का असर सिल्वर माइक्रो के ऊपर देखने को मिल सकता है। इंपोर्टेंट सपोर्ट की बात की जाए तो सपोर्ट यानी ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस ऊपर की तरफ जा सकता है। पहला सपोर्ट छियासठ हजार चालीस रुपये, दूसरा सपोर्ट चौंसठ हजार सात सौ सतहत्तर रुपये और तीसरा सपोर्ट sixty three thousand two hundred fifty four rupees के आसपास दिखाई दे रहा है। अगर प्राइस इन सपोर्ट को तोड़ के नीचे की तरफ ब्रेकआउट देता है और सस्टेन रहता है तो बाजार में आपको और भी मंदी देखने को मिल सकती है। इस बात का ध्यान जरूर रखें। अगर ऐसा होता है तो यही सपोर्ट बाद में रेजिस्टेंस का काम करेंगे। इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की बात की जाए तो रेजिस्टेंस यानी ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस नीचे की तरफ आ सकता है।
पहला रेजिस्टेंस सड़सठ हजार दो सौ चार रुपये, दूसरा रेजिस्टेंस अड़सठ हजार दो सौ उनतालीस रुपये और तीसरा रेजिस्टेंस seventy thousand five hundred rupees के आसपास दिखाई दे रहा है। अगर प्राइस इन रेजिस्टेंस को तोड़ के ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है और सस्टेन रहता है तो बाजार में और भी तेजी देखने को मिल सकती है। इस बात का ध्यान जरूर रखें। अगर ऐसा होता है तो यही रेजिस्टेंस बाद में सपोर्ट का काम करेंगे। मंथली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। वीकली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है और अगर डेली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। तो करना क्या चाहिए, आइए देखते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अगर यह वीडियो पसंद आती है तो एक प्यारा सा लाइक भी जरूर कर लेना। फ्रेंड्स, जो बाय हैं उनके लिए सलाह रहेगी, ट्रेडिंग अवॉइड की स्ट्रेटजी अपनाएं। फिलहाल बाजार अभी नेगेटिव दिखाई दे रहा है। करंट प्राइस पर बाय साइड का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो रिस्क पाँच सौ छियानवे रुपये और रिवॉर्ड पाँच सौ अड़सठ रुपये के हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिखाई दे रहा है। अगर आप बाइंग करना चाहते हैं तो बाइंग लेवल जो है करंट प्राइस छियासठ हजार छह सौ छत्तीस रुपये से पाँच सौ छियानवे रुपये नीचे यानी sixty six thousand forty rupees के आसपास बाइंग करें। टारगेट रहेगा सड़सठ हजार दो सौ चार रुपये। अगर यह टारगेट अचीव होता है तो सेकंड टारगेट रहेगा sixty eight thousand two hundred thirty nine rupees और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा पैंसठ हजार आठ सौ पचहत्तर रुपये। और फ्रेंड्स, स्टॉप लॉस जरूर लगाए, बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना बहुत डेंजरस हो सकता है। अगर आपने टॉप लेवल पे ऑलरेडी बाय किया है तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से तीस प्रतिशत क्वांटिटी छियासठ हजार चालीस रुपये के आसपास एवरेज करें। अगर बाजार इससे भी नीचे चला जाता है तो आप चौंसठ हजार सात सौ सतहत्तर रुपये के आसपास तीस प्रतिशत क्वांटिटी एवरेज करें। फ्रेंड्स, एवरेजिंग करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है और अभी मेजर ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, इस बात का ध्यान जरूर रखें। जो सेलर है उनके लिए सलाह रहेगी, सेल ऑन राइट की स्ट्रेटजी अपनाएं। फिलहाल बाजार अभी नेगेटिव दिखाई दे रहा है। करंट प्राइस पर सेल साइड का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो रिस्क पाँच सौ अड़सठ रुपये का दिख रहा है और रिवॉर्ड पाँच सौ छियानवे के हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिखाई दे रहा है। अगर आप सेलिंग करना चाहते हैं तो सेलिंग लेवल जो है करंट प्राइस छियासठ हजार छह सौ छत्तीस रुपये से पाँच सौ अड़सठ रुपये ऊपर यानी सड़सठ हजार दो सौ चार रुपये के आसपास सेलिंग करें। टारगेट रहेगा छियासठ हजार चालीस रुपये। अगर यह टारगेट अचीव होता है तो सेकंड टारगेट रहेगा sixty four thousand seven hundred seventy seven rupees और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा सड़सठ हजार तीन सौ बहत्तर रुपये। और फ्रेंड्स, स्टॉप लॉस जरूर लगाए, बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना बहुत डेंजरस हो सकता है। अगर आपने लोअर लेवल पे ऑलरेडी सेल किया है तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से तीस प्रतिशत क्वांटिटी सड़सठ हजार दो सौ चार रुपये के आसपास एवरेज करे। अगर बाजार इससे भी ऊपर चला जाता है तो आप अड़सठ हजार दो सौ उनतालीस रुपये के आसपास तीस प्रतिशत क्वांटिटी एवरेज करें। जैसे कि हमने पहले भी बताया, एवरेजिंग करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है। और अभी मेजर ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, इस बात का ध्यान जरूर रखें। ओवरऑल ट्रेंड नेगेटिव रहेगा। सेल ऑन राइज करके चले, लेकिन स्ट्रीक स्टॉप लॉस के साथ। आने वाले दिनों में सेल साइड टारगेट छियासठ हजार चालीस रुपये और चौंसठ हजार सात सौ सतहत्तर रुपये और sixty three thousand two hundred fifty four rupees के आसपास देखने को मिलेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप इन लेवल्स पे ट्रेड करना चाहते हो तो आपके फाइनेंशियल एक्सपर्ट की राय जरूर लें, ताकि आपको कोई बड़ा नुकसान ना हो और इस फाइनेंशियल मार्केट में सही गलत की समझ जरूर रखें और आपके प्रॉफिट एंड लॉस की जिम्मेदारी खुद ही ले और अपना मनी मैनेजमेंट और रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अच्छे से मेंटेन करें। अपनी ट्रेडिंग में बैक टेस्टिंग या पेपर ट्रेडिंग जरूर करें, उसके बाद ही ट्रेडिंग करें। अगर आपका कोई सवाल हो या कोई राय हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें। साथ में घंटी के बेल आइकॉन को ऑल पे सेट करना न भूलें, ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। धन्यवाद।